Good morning students, welcome you to all. और आज के सेशन में हम लोग यहाँ पर पर्यावरण अध्ययन का एक महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ने वाले फूड प्रिजर्वेशन के बारे में, यानी कि जो हमारे पास खाद्य पदार्थ होते हैं उनका संरक्षण हम लोग लंबे समय तक कैसे कर सकते हैं, इसके बारे में सारी जानकारी आज के सेशन में आपको मिलेगी। और जैसा कि आप सभी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यदि आप bal vikas और शिक्षा शास्त्र के 2000 क्वेश्चन की सीरीज़ को बाय करना चाहते हैं तो आप इसे खरीद सकते हैं। ये मात्र वन फिफ्टी रुपीज़ में अवेलेबल है। इसमें सारे प्रीवियस ईयर के पेपर के जो क्वेश्चन हैं वो सारे यहाँ पर दिए हुए हैं और टॉपिक वाइज सारी चीज़ों को अरेंज किया हुआ है। तो आपको सारी चीज़ें टॉपिक वाइज यदि पढ़नी है तो आप इसे खरीद सकते हैं और यदि आपको चैप्टर वाइज नोट्स बाय करना है तो नोट्स भी आप खरीद सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर जाकर आप सारी डिटेल प्राप्त कर सकते हैं। चलिए सेशन को हम लोग स्टार्ट करेंगे, आज के टॉपिक पर बढ़ेंगे जो कि हमारा फूड प्रिजर्वेशन यानी कि खाद्य परिरक्षण तकनीक। चलिए आज के चैप्टर में हम लोग जानेंगे कि कोई भी खाद्य पदार्थ होता है तो उसका संरक्षण करने के कितने तरीके हो सकते हैं। तो सबसे पहले आप परिभाषा देख सकते हैं, खाद्य परिरक्षण का मतलब क्या होता है। खाद्य परिरक्षण खाद्य को उपचारित करने और संभालने की एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिससे उसके खराब होने खराब होने में उसकी गुणवत्ता खराब हो सकती है, उसके पौष्टिक मूल्य में कमी आ सकती है। तो उस कमी को या तो हम लोग कम कर सकते हैं या उस प्रक्रिया को धीमा कर सकते हैं। मान लो कोई भी खाद्य पदार्थ यदि दस दिन में, दो दिन में ख़राब हो रहा होगा तो हम लोग कुछ तकनीकों का प्रयोग करके उसे दस दिन या थोड़े लंबे समय तक बचा सकते हैं। तो इसे बोला जाता है खाद्य परिरक्षण की तकनीक। यहाँ पर क्या किया जाता है, देखो यहाँ पर किया जाता है संरक्षण प्रक्रिया में आमतौर पर बैक्टीरिया, कवक और अन्य जीवाणुओं की वृद्धि को रोकना, साथ ही साथ सड़ी हुई दुर्गंध पैदा करने वाले जो वसा का ऑक्सीकरण होता है उस गति को धीमा करना शामिल है। फूड प्रिजर्वेशन तकनीक में क्या-क्या चीज़ें सम्मिलित होती है। सबसे पहले क्या किया जाता है, जो बैक्टीरिया, कवक और जीवाणु है इनकी जो ये पनपते हैं, जैसे कोई भी खाद्य पदार्थ एक या डेढ़ दिन तक पड़ा रहा तो उसमें धीरे-धीरे बदबू आने लग जाती है और उसमें बैक्टीरिया आ जाते हैं, ठीक है। तो उसको रोकना या उसको धीमा कर देने की प्रक्रिया हमारे खाद्य परिरक्षण में आती है। दूसरा पॉइंट यहाँ पर आप देखिए, कुछ संरक्षण विधियों में खाद्य पदार्थ को उपचार के पश्चात सीलबंद करने की आवश्यकता होती है। जैसे एक बार उनका उपचार कर दिया गया, ठीक है, एक बार ये कर दिया गया कि अब इनको ख़राब नहीं होंगे, लेकिन ये फिर बाद में भी ख़राब हो सकते हैं, तो ऐसे बचाने के लिए उन्हें पैक करने की आवश्यकता होती है जहाँ से बाहरी कोई भी प्रदूषण ना हो, बाहरी हवा ना लगे, ताकि उसे लंबे समय तक हम लोग सुरक्षित रख सकें, ठीक है। इसके लिए कुछ तकनीकों का प्रयोग किया जाता है। कौन-कौन सी वो तकनीकें यहाँ पर हो सकती है, एक तो सुखाना, हम लोग धूप में सुखा सकते हैं, ठीक है, ताकि उसके अंदर नमी ना रहे। एक स्प्रे ड्राई करना होता है, स्प्रे के माध्यम से उसे ड्राई किया जाता है, सुखाया जाता है। और फ्रीज ड्राई, फ्रीज किया जाता है उसे ताकि वो ड्राई हो जाए, सूख जाए, उसमें कोई भी नमी ना बचे। मैंने आपको ये लॉजिक पता होगा कि यदि हल्की सी भी खाद्य पदार्थ में नमी रहती है, हल्का सा भी गीलापन इस तरीके से होता है, तो वो जल्दी ख़राब हो जाता है। प्रशीतन के माध्यम से भी आप खाद्य पदार्थ को बचा सकते हो। निर्वात पैकिंग, जहाँ पर हवा बिल्कुल नहीं आती हो वहाँ से भी ऐसे करके डिब्बाबंदी आप दे सकते हो। सिरप जैसे कि परासरण दाब प्रक्रिया बोली जाती है, उसका प्रयोग यहाँ पर कर सकते हैं। चीनी क्रिस्टलीकरण करके भी कर सकते हो और खाद्य विकिरण साइंस का प्रयोग करके भी आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, अपने खाद्य पदार्थ को कुछ समय के लिए सुरक्षित रख सकते हैं। एक टेक्निक और आती है इसके अंदर, संरक्षण और परिरक्षक या निष्क्रिय गैसों जैसे कार्बन डाइऑक्साइड आदि मिलाकर आप खाद्य पदार्थ को सुरक्षित रख सकते हो। पर हमारे साथ सिचुएशन शर्त ये रहेगी कि उस खाद्य पदार्थ के जो पौष्टिक तत्व है वो ख़त्म नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो एक एक टेक्निक को हम लोग अभी पढ़ेंगे। अन्य विधियाँ जो न केवल खाद्य पदार्थ को संरक्षित करती है अपितु तो उसमें स्वाद की भी वृद्धि करती है, जैसे कि अचार बनाने की टेक्निक है। हम लोग केरी को लंबे समय तक सेव नहीं कर सकते हैं आम को, तो हम लोग क्या करते हैं, उसका अचार बनाकर पूरे साल भर के लिए उसको संरक्षित करके रख सकते हैं और साथ ही वो टेस्टी भी हो जाता है। नमक मिलाना, धुआँ देना, सिरप या शराब में संरक्षित करना, चीनी क्रिस्टलीकरण करना और क्योरिंग करना, ये सारी प्रक्रियाएँ सम्मिलित है किसके अंदर, खाद्य पदार्थ के संरक्षण के अंदर। ठीक है, तो ये सारी टेक्निक है, एक एक टेक्निक को अब हम लोग पढ़ेंगे। देखो, संरक्षण की प्रक्रिया में क्या-क्या चीज़ें हो सकती है, जो अभी जो टेक्नोलॉजी चल रही है उसके माध्यम से आप खाद्य पदार्थ को कैसे संरक्षित करके रख सकते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, उच्च जल एस्थिक दबाव यानी कि पास्चराइजेशन प्रोसेस। ये जो पास्चराइजेशन प्रोसेस होती है इसका पूरा नाम यदि आप देखेंगे, जिसे हिंदी में लिखा हुआ है उच्च जल एस्थिक दबाव, इसे क्या बोला जाता है, इसे हाई प्रेशर एचपीपी प्रोसेसिंग बोला जाता है, हाई प्रेशर प्रोसेसिंग इसे बोला जाता है। या फिर एक नाम और है इसका, देखो एक नाम और आप चाहे तो अपनी कॉपी में लिख लेना, एच एच पी करके बोला जाता है, यानी कि high hydrostatic pressure, high hydrostatic pressure इसे बोला जाता है। यहाँ पर किया क्या जाता है, जो खाद्य पदार्थ है उसको बहुत हाई प्रेशर में रखा जाता है ताकि जितने भी एंजाइम और जितने भी जो भी भोजन के अंदर हमारे बैक्टीरिया वगैरह प्रेजेंट रहते हैं उनका जो एक्टिविटी है वो न के बराबर हो जाए, मतलब एक तरीके से ख़त्म हो जाए। ठीक है, उनको इनएक्टिव करने के लिए हम उच्च जलस्थिक दबाव का प्रयोग करते हैं, या फिर इंग्लिश में बोले तो हाई हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर का यहाँ पर प्रयोग किया जाता है। ठीक है, दूसरा भी सेम इसी तरीके का होता है। दूसरा प्रोसेस हमारा स्टोर मोल्ड की दबाव निष्क्रियता। यहाँ पर क्या किया जाता है, दबाव डालकर जो जितने भी बैक्टीरिया वगैरह एंजाइम वगैरह होते हैं उनको निष्क्रिय करने की कोशिश की जाती है ताकि हमारा जो खाद्य पदार्थ है वो लंबे समय तक सुरक्षित रहे। तीसरा भी ऐसा ही कुछ है, यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी का प्रयोग किया जाता है, स्पंदित विद्युत संसाधन टेक्निक इसे बोला जाता है, इंग्लिश में इसे पीईएफ ट्रीटमेंट के नाम से जाना जाता है। आप इसका चाहो तो फुल फॉर्म बिल्कुल लिख सकते हो। पीईएफ का फुल फॉर्म है यहाँ पर pulsed, pulsed electric, P for pulsed, E for electric और एफ फॉर हमारा होता है फील्ड। यहाँ पर एक प्रकार की पल्स्ड इलेक्ट्रिक फील्ड क्रिएट की जाती है। आप ऐसा देख सकते हैं दो प्रकार के इलेक्ट्रोड का प्रयोग किया जाता है। इसके बीच में हमारा इस तरीके से फूड रखा जाता है और उसको इलेक्ट्रिक करंट के माध्यम से यहाँ पर इस तरीके से कुछ इस प्रकार से सप्लाई दी जाती है या फिर खाने को बीच में इस तरीके से सेट किया जाता है ताकि उसके अंदर जितनी भी नमी है, जितने भी एंजाइम वगैरह उनको निष्क्रिय कर दिया जाए ताकि खाने को हम लोग लंबे समय तक सेव कर सकें। उसी प्रकार से हमारा माइक्रोबियल निष्क्रियता सेम इसी तरीके का होता है। इसमें भी बिजली के थोड़े-थोड़े से झटके लगाए जाते हैं ताकि क्या हो, हमारे जो कीटाणु हैं वो क्या हो जाए, निष्क्रिय हो जाए और खाना लंबे समय तक सुरक्षित रहे। तो ये चार जो है अभी की करंट टेक्निक आप इसे बोल सकते हैं जिसके माध्यम से हमारे खाद्य पदार्थ को लंबे समय तक सुरक्षित रखा जाता है। संरक्षण की प्रक्रिया में क्या-क्या चीज़ें हो सकती है, तो सूक्ष्म जीवाणुओं को मारने या तत्व विकिरण करने के लिए हम लोग उसे गर्म कर सकते हैं, लाइक हम लोग पानी को हमेशा उबालते हैं, तो ये एक टक, टेक्निक तकनीक आप उसे बोल सकते हो जिसके माध्यम से हम लोग क्या कर सकते हैं, सूक्ष्म जीवाणुओं को मारकर अपने पानी को या जो भी खाद्य पदार्थ है उसको हम शुद्ध कर सकते हैं। ऑक्सीकरण के माध्यम से भी हम लोग कर सकते हैं, सल्फर डाइऑक्साइड का प्रयोग करके भी हम लोग कर सकते हैं। विषाक्त अवरोध जैसे कि धुआं, कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग, सिरका, शराब आदि। निर्जलीकरण करके भी हम लोग कर सकते हैं, चीज़ों को सुखाकर करते ही हैं। ऑस्मोटिक अवरोध जैसे सिरप का प्रयोग करना, जैसे कि आपको बताया था कि अभी हमने देखा था एक परासरण दाब प्रक्रिया होती है। परासरण दाब प्रक्रिया का प्रयोग करके भी हम लोग क्या कर सकते हैं, ऑस्मोटिक अवरोधक इसे बोला जाता है, इसके माध्यम से भी हम लोग खाद्य पदार्थ को निर्जलीकृत करके सुरक्षित कर सकते हैं। कम तापमान निष्क्रियता लाइक फ्रीज वगैरह में रखकर उसका तापमान, उस जो खाद्य पदार्थ है उसका टेम्परेचर हम लोग कम करके उसके आसपास का वातावरण कम करके भी हम लोग खाद्य पदार्थ को सुरक्षित यहाँ पर कर सकते हैं। और क्या-क्या तरीके हो सकते हैं? अति उच्च जल दबाव जैसे कि फ्रेशराइज एक प्रकार का शीत निष्कीटक विधि है, इसका दबाव प्राकृतिक रूप से प्रकट होने वाले पैथोजेंस को मार देता है जो खाद्य पदार्थों में गिरावट लाता है और भोजन की सुरक्षा को प्रभावित करता है। भोजन में जो पैथोजेंस बन जाते हैं उसको मारने के लिए हम लोग यहाँ पर अति उच्च जल दबाव उसके ऊपर डालते हैं, जिसकी वजह से जो पैथोजेंस कीटाणु मान लो आप इसे, ये मर जाते हैं और खाद्य पदार्थ हमारा कुछ लंबे समय तक सुरक्षित यहाँ पर हो सकता है। अब यदि हम लोग पुरानी तकनीकों की तरफ जाएँ तो सबसे पुरानी विधि है सुखाना। नॉर्मली आप देखेंगे घर में खाद्य पदार्थों को जैसे दिवाली का टाइम आता है तो सभी जितने भी घर में पड़े हुए सामान होते हैं हम लोग उसे धूप में रखते हैं ताकि क्या हो उसके अंदर जितनी भी नमी वगैरह है वो सारी ख़त्म हो जाए। तो खाद्य पदार्थों को सुराकर सुखाकर हम लोग सुरक्षित कर सकते हैं, जिससे उसमें पानी की गतिविधि पर्याप्त मात्रा में कम हो जाती है, जिससे बैक्टीरिया का विकास मंद हो जाता है या फिर कुछ समय बाद शुरू हो जाता है। ठीक है, दूसरा ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल होता है, हम लोग प्रशीतन का प्रयोग कर सकते हैं। प्रशीतन जो है व्यावसायिक और घरेलू रूप से अधिक प्रयोग की जाने वाली एक प्रक्रिया है, जिसके द्वारा विविध खाद्य पदार्थों की श्रृंखला का संरक्षण हम लोग कर सकते हैं। शीत भंडार कई देशों में राष्ट्रीय आपात स्थिति में सामरिक खाद्य भंडारण के लिए व्यापक मात्रा में लंबी अवधि के भंडारण प्रदान किए जाते हैं। जैसे हम लोग बोलते हैं कि बहुत सारे फ्रूट्स अभी अवेलेबल नहीं है, लाइक मैंगो वगैरह, फिर भी यदि आप इन्हें बाय करना चाहते हैं, खरीदना चाहते हैं तो आप कोल्ड स्टोर होते हैं वहाँ से लाकर आप अपना आ, कोई भी फ्रूट वगैरह है, कोई भी चीज़ होगी तो आप उसका सेवन कर सकते हैं। तो लंबे समय तक खाद्य पदार्थ को संरक्षित करना है तो प्रशीतन टेक्निक सबसे ज़्यादा बेस्ट होती है।
अगली टेक्निक का यदि हम लोग बात करें तो निर्वात टेक्निक होती है, वैक्यूम पैकिंग इसे बोला जाता है। निर्वात पैकिंग के तहत खाद्य पदार्थों का भंडारण एक निर्वात वातावरण में किया जाता है। आमतौर पर एक एयर टाइट बैग या फिर बोतल में निर्वात वातावरण बैक्टीरिया के जीवित रहने के लिए आवश्यक ऑक्सीजन का स्रोत कट जाता है। जैसे बैक्टीरिया वगैरह को जीवित रहना है, जो हमारे बैक्टीरिया उनको जीवित रहने के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होगी। अगर हम उन्हें ऑक्सीजन मिलने ही नहीं दें तो वो जीव उत्पन्न ही नहीं होंगे। इसीलिए जो भी आप खाद्य पदार्थ, जो भी आप पैकेट वगैरह आप खरीदते हैं तो उसमें आप देखेंगे वो पूरे पैक रहते हैं और एक बार ओपन करने के बाद आप उसे लंबे समय तक सेव नहीं कर सकते क्योंकि वो हवा के संपर्क में आ चुके हैं। इससे क्या होता है, सड़न प्रक्रिया धीमी हो जाती है। निर्वात पैकिंग का प्रयोग आमतौर पर मेवों के भंडारण के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जिससे ऑक्सीजन ऑक्सीकरण के कारण स्वाद के अनुसार जो स्वाद का जो नुकसान होता है, जैसे स्वाद बिगड़ गया तो उसको हम लोग कुछ समय के लिए कम यहाँ पर कर सकते हैं, ख़त्म नहीं कर सकते, कम कर सकते हैं। अगला है नमक। फूड प्रिजर्वेशन की सबसे अच्छी टेक्निक होती है। नमकीन करने या संसाधन करने की प्रक्रिया ऑस्मोसिस द्वारा मांस से नमी को खींच लेता है। ये सबसे बेस्ट प्रक्रिया होती है। जो मांस वगैरह होते हैं उसमें जैसे नमी रहती है तो नमक डालकर उस नमी को खींच लिया जाता है। आई थिंक आप समझते होंगे इस चीज़ को। मांस को नमक या चीनी या दोनों के संयोजन से संसाधित किया जा सकता है। जैसे हमने देखा था चीनी के थ्रू क्रिस्टलाइजेशन करके भी हम लोग जो है फूड को लंबे समय तक सेव करके रख सकते हैं। ठीक है, अगला हम लोग पढ़ेंगे यहाँ पर चीनी के माध्यम से। चीनी का प्रयोग फलों के संरक्षण में किया जाता है, या तो सिरप के रूप में जैसे सेब, नाशपाती, जो आड़ होते हैं, खुबानी, आलू बुखारा, या क्रिस्टल रूप में जहाँ पर भी संरक्षित सामग्री को चीनी के क्रिस्टलीकरण की सीमा तक पकाया जाता है और फलस्वरूप प्राप्त उत्पाद को शुष्क संग्रहित कर लिया जाता है। जैसे ये फल होते हैं तो इसको शुगरिंग के माध्यम से क्रिस्टलीकरण करके भी हम लोग लंबे समय तक सेव करके रख सकते हैं। अगला ऑप्शन सभी का फेवरेट है, अचार बनाना। अचार बनाकर भी हम लोग खाद्य पदार्थ का टेस्ट भी चेंज कर सकते हैं और साथ ही उसे लंबे समय तक सेव करके भी रख सकते हैं। अचार बनाना एक विधि है जिसमें खाद्य पदार्थ को एक सूक्ष्म जीव निवारक खाद्य तरल में संरक्षित किया जाता है। अचार बनाने को रासायनिक अचारण के रूप में विस्तृत रूप में श्रेणीबद्ध किया जाता है। ठीक है, आपको बताइए क्या क्या चीज़ें ऑयल वगैरह डालकर, सारे मसाले डालकर हम लोग उसे पूरे साल भर सेव करने की कोशिश करते हैं और वो लंबे समय तक सुरक्षित भी रहता है। बस कंडीशन ये है कि उसके अंदर नमी बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। देखो, अचार के बारे में आप एक चीज़ और ध्यान रख सकते हो। वैसे नॉर्मल घर के अचार की बात आपको सभी पता होगी कि अलग-अलग प्रकार के तेल जैसे ऑलिव ऑयल वगैरह इस्तेमाल करके हम लोग यहाँ पर खाद्य जो हमारा अचार होता है, पिकल होता है, उसको सुरक्षित कर सकते हैं। लेकिन जो बाज़ार वाला जो अचार आता है उसका टेस्ट थोड़ा सा डिफरेंट रहता है क्योंकि उसमें थोड़े एसिड मिलाए जाते हैं ताकि वो लंबे समय तक उसको सुरक्षित रखा जा सके। उसमें सोडियम बेंजोएट मिलाया जाता है, ई डी टी एम मिलाया जाता है। इसका full form ethylene diamine tetra acetic acid होता है। तो ये भी एक परिरक्षक के रूप में एक फूड प्रिजर्विंग टेक्निक के अंदर आता है। इसके माध्यम से क्या होता है, जो भी हम लोग अचार वगैरह मार्केट से बाय करते हैं उसके अंदर ये रहता है, जिसकी वजह से वो लंबे समय तक सेफ और सुरक्षित रहता है। आगे हम लोग बात करें डिब्बाबंदी और बोतलबंदी की कैनिंग टेक्निक का, तो यहाँ पर क्या किया जाता है, डिब्बाबंदी में भोजन पकाना।
विसंक्रमित डब्बों या जारों में सील बंद करना और शेष बैक्टीरिया को विसंक्रमण प्रक्रिया के तहत कमज़ोर करने या मार डालने की आ, करने के लिए कंटेनरों को उबाला जाना शामिल है। यहाँ पर आप नॉर्मल देख सकते हो कि कोई भी खाद्य पदार्थ पकाया जा रहा है तो उसको हवा के संपर्क में नहीं पकाया जाएगा, जिसकी वजह से जो भी बैक्टीरिया अगर वहाँ पर उत्पन्न हो सकते हैं या कोई भी चीज़ संक्रमित हो सकती है तो उससे बचाया जा सके। नॉर्मली आप देखते होंगे बहुत सारी चीज़ें हम लोग प्रेशर कुकर में भी पकाते हैं। एक तो रीज़न वो होता है कि वो जल्दी पक जाता है, दूसरा रीज़न ये भी है कि वो हवा के संपर्क में ना आए। शॉर्ट में मैं आपको यहाँ पर बता देती हूँ, सबसे पहले इसका जो आविष्कार है निकोलस अपेट के द्वारा किया गया था। इन्होंने क्या किया कि कोई भी खाद्य पदार्थ पकाना हो ना तो उसको डिब्बा बंद कंटेनर में ही पकाओ ताकि उसका हवा से कोई संपर्क बने ही ना और वो परमानेंटली सुरक्षित भी रहे। और जब उसको ओपन कर लिया जाएगा तो डेफिनेट सी बात है, ओपन करने के बाद आपको यूज़ करना पड़ेगा, या तो आप नहीं यूज़ कर पा रहे तो आप उसे थ्रो कर सकते हैं, फेंक सकते हैं, लेकिन एक बार ओपन हो गया तो आप उसे यूज़ करेंगे। ठीक है, इसमें क्या किया जाता है, कंटेनर के अंदर डायरेक्ट पका पकाया, जैसे कि नॉर्मली आप स्ट्रॉबेरी वगैरह को पका रहे हैं तो उसको पैक डिब्बे में पकाइए, प्रेशर कुकर में पकाइए, कम समय पर वो अपना शुष्क हो जाएगी। जैसे टोमेटो सॉस वगैरह भी हम लोग बनाते हैं नॉर्मली, तो उसमें भी सेम चीज़ों का ध्यान रखा जाता है। या तो आप परिरक्षक वगैरह का प्रयोग कर लो, कोई भी एसिड वगैरह आते हैं आप उनका प्रयोग कर लो, या फिर उनको ऐसे बंद कंटेनर में पकाओ ताकि वो लंबे समय तक सेफ रहे। और एक बार अगर उसका ढक्कन खुल गया, केप खुल गई, तो उसके बाद जब वो हवा के संपर्क में आएगा तो उसके बाद आप उसे ज़्यादा दिन तक सेव नहीं कर सकते हैं। ठीक है, तो ये कैनिंग टेक्निक हो गई। अगला है हमारा जेली बनाना। भोजन को एक सामग्री के रूप में पकाने के द्वारा संरक्षित किया जा सकता है जो जमने पर जेल के रूप में परिवर्तित हो जाता है। इसी सामग्री में जिलेटिन, मक्के का आटा शामिल होता है। कुछ खाद्य पदार्थ पकाए जाने पर स्वाभाविक रूप से एक प्रोटीन जेल में परिवर्तित हो जाते हैं। जेली बनाकर सुरक्षित किए हुए फलों की जेली, मुरब्बा या संरक्षित फल आप उसको बोल सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती है जो नॉर्मली प्राकृतिक रूप से जेली का रूप ले लेती है या फिर हम लोग उसको जेली के फॉर्म में परिवर्तित करके लंबे समय तक सेव करके रख सकते हैं। अगला एंड लास्ट टेक्निक है, हम लोग यहाँ पर विकिरण का प्रयोग कर सकते हैं। भोजन को आयनित विकिरण लाइक एक्सरे, गामा रे, जो भी रेज होती है उसके माध्यम से हम लोग यहाँ पर भोजन को विकिरणीकृत करते हैं। उसके माध्यम से क्या होता है, या तो आप उच्च ऊर्जा वाले इलेक्ट्रॉन्स का प्रयोग कर सकते हैं, एक्सरे, गामा रेज, रेडियोधर्मी स्रोत से जो उत्सर्जित की जाती है किरणें, उसके माध्यम से आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर अपने खाने के अंदर जो भी बैक्टीरिया, फफूंद, कीटों का नाश करना है, जो भी टेक्निक होती है उसके माध्यम से आप यहाँ पर अपने खाद्य पदार्थ को सड़ने से रोक सकते हो और जल्दी से पकाने की टेक्निक में भी आप इन सारे तरीकों का प्रयोग कर सकते हैं। ठीक है, स्पंदित बिजली फील्ड प्रशिक्षण अभी प्रसंस्करण अभी हमने देखा कि यहाँ पर बिजली के माध्यम से क्या किया जाता है, यहाँ पर जो खाना है इलेक्ट्रोड के बीच में रखा जाता है और उसको प्रेशराइज करके खाने के अंदर जितने भी बैक्टीरियाज होते हैं उनको नष्ट कर दिया जाता है।
वातावरण परिवर्तन एक टेक्निक हो सकती है, मॉडिफाइड एटमॉस्फेयर एक टेक्निक हो सकती है। यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, पूरा उसका वातावरण यहाँ पर चेंज कर देते हैं। ओ टू संक्रेन जो संकेंद्रण होता है, ओ टू जो उसके आसपास प्रेजेंट है ऑक्सीजन, उसको नियंत्रित कर लेते हैं और सी ओ टू का एनवायरनमेंट हम लोग यहाँ पर बढ़ा देते हैं। लेकिन इसका सबसे बड़ा ड्रॉबैक ये होता है कि खाने की जो पौष्टिक तत्व है वो यहाँ पर नष्ट होने लग जाते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इसको किस तरीके से हम लोग सेव करते हैं, सी ओ टू का प्रयोग कैसे करते हैं। तो सूखी बर्फ़ आपने देखा होगा, ठोस सी ओ टू, ठोस बर्फ़ किसे बोला जाता है, तो सी ओ टू को ही बोला जाता है। तो यहाँ पर सी ओ टू का क्या किया जाता है, एक कोई भी बॉक्स हो गया जिसमें आप खाना भरने वाले, तो नीचे आप सी ओ टू को रख सकते हो, उसके ऊपर खाना रख सकते हो, जो गैस निकलेगी उसकी वजह से जो पूरा वातावरण है या जो भी खाना उसके अंदर रखा हुआ है वो सेव रहेगा। यहाँ पर कीड़े फफूंद और ऑक्सीकरण के जो हानिकारक प्रभाव हैं उसको आप यहाँ पर रोक सकते हो, अपने अनाज को बचा सकते हो और पाँच साल तक आप उसको सेव करके रख सकते हैं। नॉर्मली जो कोल्ड स्टोर होते हैं जहाँ पर लंबे समय तक अनाज को संरक्षित करके रखा जा सकता है, वो यही सारी टेक्निक का प्रयोग करते हैं। एक टेक्निक और आती है, ज़मीन में दफना कर भी आप खाद्य पदार्थ को सुरक्षित रख सकते हैं। भोजन की दफनाने की प्रक्रिया उसे विभिन्न कारणों से सुरक्षित रखती है, जैसे प्रकाश की कमी, वहाँ पर प्रकाश नहीं पहुँच पाएगा, ओ टू ऑक्सीजन की कमी, ठंडा तापमान रहेगा, पीएच लेवल जो है उसका मेंटेन रहेगा और मिट्टी में मौजूद जल शुष्क तत्व दफनाने की प्रक्रिया में अन्य विधियों जैसे नमक मिलाना या किण्वन के साथ आप संयुक्त रूप से उसका प्रयोग करके अपने खाद्य पदार्थ को भी सुरक्षित रख सकते हैं। सूक्ष्म जीवों का नियंत्रित प्रयोग, कुछ खाद्य पदार्थ जैसे कि कई प्रकार की चीज़ें, शराब और बियर लंबे समय तक संरक्षित किए जाते हैं क्योंकि उसमें विशेष प्रकार के सूक्ष्म जीव होते हैं। इवन शराब आप देखेंगे तो अंगूर को सड़ा कर ही बनाई जाती है, तो सड़ने पर कुछ बैक्टीरिया उत्पन्न हुए होंगे तो वही बैक्टीरिया उसे लंबे समय तक सुरक्षित रखने में मदद करते हैं। ठीक है, चलिए अब आगे बात करते हैं। High pressure food preservation technique, उच्च दबाव खाद्य संरक्षण। उच्च दबाव से समझ आ रहा है कि खाद्य पदार्थ के ऊपर उच्च दबाव डाला जाएगा, जिसकी वजह से हमारा खाद्य पदार्थ जो है उसके अंदर जितने भी बैक्टीरिया है वो नष्ट हो जाएंगे और लंबे समय तक सुरक्षित रहेगा। आप चाहें तो इसके बारे में देख सकते हैं। उच्च दबाव खाद्य संरक्षण, खाद्य को उच्च दबाव के उपयोग के द्वारा संरक्षित करने की एक विधि है। सत्तर हज़ार पाउंड प्रति वर्ग इंच या इससे भी अधिक दबाव से एक पात्र के अंदर दबाए जाने से खाद्य पदार्थ को उसके रूप, स्वाद, बनावट और पोषक तत्वों को बरकरार रखते हुए साथ ही हानिकारक सूक्ष्म जीवों को अक्षम बनाने और सड़ने की प्रक्रिया को धीमा करते हुए संसाधित किया जा सकता है। अब आप सोचिए, इतनी प्रेशर से जब खाद्य पदार्थ को दबाया जाता है तो उसके अंदर जितनी भी नमी, बैक्टीरिया वगैरह होंगे सब खत्म वहाँ पर हो जाएंगे और लंबे समय तक हम लोग उसको सुरक्षित कर सकते हैं, क्योंकि बैक्टीरिया के पनपने का स्थान वहाँ पर होगा ही नहीं, होगा ही नहीं तो वो पनपेंगे नहीं और ऐसा नहीं होगा तो हमारा खाद्य पदार्थ लंबे समय तक सुरक्षित रहेगा। चलिए, तो आज के सेशन को हम लोग यहीं ओवर करेंगे। इसके अंदर कुछ और चीज़ें भी आती है, जैसे कि खाद्य पदार्थ से संरक्षण जो नियम बनाया गया था सरकार के द्वारा 2006 में बनाया गया था, उसमें खाद्य पदार्थों को लेकर क्या बात कही गई है, कुछ मानदंड प्रयोग किए जाते हैं खाद्य पदार्थ को टेस्ट करने के लिए कि आपका खाद्य पदार्थ इस सीमा पर खरा उतरता है या नहीं, उसके बारे में हम लोग कल के सेशन में डिस्कस करेंगे। ओके, और आज शाम को फाइव थर्टी पर आपकी मैराथन क्लास है, आप उसे ज्वाइन करिएगा। And thank you for watching. Session कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपके पास यदि और कोई टेक्निक है जो हमने आज नहीं पढ़ी और उसके माध्यम से आप खाद्य पदार्थ को सुरक्षित करते हैं तो आप उसे शेयर कर सकते हैं ताकि अदर स्टूडेंट और हम लोग भी देख सकें कि और क्या-क्या तकनीक यहाँ पर हो सकती है जिसके माध्यम से हम अपने घर के खाद्य पदार्थ को सुरक्षित रख सकते हैं। Thank you for watching.